फाइनली हम ना कुछ ऐसी जगह पहुंच गए हैं जहाँ पे इतना चंबा का ये लास्ट गाँव है, इससे आगे जो तो पुलिस वाले से बात की तो उन्होंने कहा कि आगे रास्ता बंद है आज।
लास्ट गाँव।
पुलिस वाले भाई ना अब बोल रहे हैं काफ़ी टाइम से भाई नहीं जाना है। जोत Padri Jot तो काफ़ी बढ़िया व्यू है, वो सर्दियों में बंद रहता है सारे, यहाँ बर्फ कितनी
सर्दियों में बंद रहता है। बर्फ 5-6 फुट पड़ जाती है।
नहीं यार आगे अब दोबारा हमने रिक्वेस्ट भी की इनसे कि Padri Jot घूमना है। Padri Jot का सफ़र में भी शायद यहीं पे ख़त्म हो जाएगा। आप देख सकते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका वंस अगेन मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, आपका अपना भाईचारा get in gear with mechanical engineer. तो आज नया एपिसोड नई शुरुआत कर रहे हैं हम kihar से। आज मेरे सहयोगी साथ में नवीन जी, जिनके हमारे साथ आप देख सकते हैं रॉयल इनफील्ड स्टैंडर्ड है हमारे साथ, आपको नवीन जी भी दिखा दूंगा अभी थोड़ी देर में। तो आज हमने सोचा क्यों ना अपना सफ़र शुरू करते हैं kihar से Padri Jot का। तो बिना समय बर्बाद किए हुए हम चलते हैं आगे, अपने जर्नी को करते हैं आगे कंप्लीट। और बाइक हमारी तैयारी है और ये रहे हमारे साथ नवीन जी, हमारे सहयोगी, डिस्ट्रिक्ट चंबा के रहने वाले हैं। बोलते नवीन भाई चले भाई, चलो भाई निकलते हैं अभी टाइम से। आप भी वीडियो में बने रहें और वीडियो को लाइक जो करना और चैनल को करें सब्सक्राइब।
तो जैसे कि आज हमारा सफ़र kihar घाटी की सुंदरता और प्राकृतिक को जगमगाता हुआ आपके सामने है। पहाड़ों के बीचों बीच बसे ये गांव, जिनकी सुंदरता को देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। इस पहाड़ी के पार J&K है और ये पुल 1975 का बना हुआ सबसे पुराना पुल है यहाँ का। और आप जानते ही हैं कि चंबा शिव भूमि के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पे देव देवियों का निवास होता है। हमारे यहाँ देवते देवियाँ सभी की पूजा की जाती है, उन्हें काफ़ी माना जाता है। यहाँ की सुंदरता ही इतनी खूबसूरत है, नदी नाले झरने और वो बने हुए पुराने पुराने पुल, कुछ पुराने हुए घराट, जो कि देखते ही दिन खुश हो जाता है।
ओ वाह यार,
kihar से Padri Jot का ये एक ऐसा सफ़र है जिसमें आप अपने आप को खो देंगे, क्योंकि यहाँ की सुंदरता ही ऐसी है। हम लोग काफ़ी बातें करते हुए पता ही नहीं लगा कि कब कहाँ से कहाँ पहुँच गए।
फिर kihar से निकले, कब संगणी पहुंच गए, फिर कब बांदल पहुंच गए, क्योंकि यहाँ घने जंगल, झरने।
फाइनली हम ना कुछ ऐसी जगह पहुंच गए हैं जहाँ पे इतना ज़बरदस्त वाटरफॉल है ना यार। इसके नीचे जाके एक और थोड़ा चेक करते हैं कि ठंडी ठंडी हवा आती है कि नहीं आती है। वैसे तो अपने को पूरा फील है कि आएगी। अरे वाह यार भाई वो कसम से यार, जो Padri Jot का सफ़र होने वाला है ना, काफ़ी ज़बरदस्त है। तो आज जैसे कि मैं और मेरे साथ नवीन जी है मेरे पीछे से साथ में, आज हम दोनों साथ में निकले हैं। बुलेट लेके, बुलेट राजा को। तो भाई ने बोला यार वाटरफॉल देखो, सच में वाटरफॉल देखने वाली जगह है काफ़ी, मतलब ठंडा ठंडा फील हो रहा है कुछ। <laughs> आगे और भी बेहतरीन बेहतरीन मुझे लगता होंगे आगे, ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है। तो आज हमने सफ़र शुरू कर दिया हमने kihar से अपना, मैंने और नवीन जी ने। ये कल मैं इनके पास ही रुका था यहाँ पे, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं इनके पास स्टे करूँगा, तो इनके साथ मैंने अपना स्टे किया। तो आज हम दोनों साथ में निकल पड़े भाई भाई। अब आगे का सफ़र देखते हैं हमारा पूरा Padri Jot तक हम जा पाते हैं कि नहीं जा पाते हैं। तो अब आगे निकलते हैं यहाँ पे, क्योंकि आगे इससे पहले अंधेरा हो जाए, क्योंकि हम आज थोड़ा लेट हो चुके हैं पहले ही, तो इससे पहले कि अंधेरा हो जाए और हमें Padri Jot पहुँचना है आज। टारगेट तो यही है, लेकिन अगर इससे बढ़िया बढ़िया और प्यारा प्यारा व्यू मिलेगा तो मुश्किल हो जाएगी, हमें रुकना पड़ेगा बार बार। और ये देखिए बहुत बढ़िया नींद आ गई है भैया को।
झरने में रुक के काफ़ी देर वहाँ पे आनंद करी, मज़े लिए और उसके बाद निकल पड़े अपनी अगले पड़ाव की ओर। करते करते कब बांदल, इस जितनी भी जगहें हैं ना, यहाँ पे 5-5 6-6 फुट बर्फ़ पड़ती है।
कुछ पानी बड़ा ज़्यादा हो चुका है और बाइक को मेरे शूज वगैरह गिल्ले हो जाएंगे अगर मैं यहाँ से थोड़ा सा ना स्लिप भी हो गया तो। भाई साहब यार चेक करो आप, पता नहीं आपको मेरी आवाज़ आ रही है नहीं आ रही है, क्योंकि यहाँ पे पानी काफ़ी ज़्यादा है। अब आगे आगे हम जाएंगे। ओ my God, बच गया बच गया। अब वो भाई साहब खड़े हैं, आप देखते हैं वो कैसे आएंगे।
इस झरने को बाइक से पार करना एक छोटी सी चुनौती थी, लेकिन भाई ने काफ़ी प्यार से आराम से निकाली।
फाइनली बाइक भी क्रॉस हो गई। अब चलते हैं आगे। ये सारा ऑफ रोड ही है यहाँ पे, पूरा स्लाइड हुआ है, 6 महीने ये बंद था पहले। अब देखते हैं आगे हमको मिलता है मौका कैसे कैसे। ये तो वाटरफॉल काफ़ी ज़बरदस्त था। ज़्यादा है। अब एक और मिल गया यार, आज ऑफ रोड भी साथ में हो गया। रोड जो है ना ये थोड़ा तंग कर रहा है अपने को। प्यारा सा छोटा सा गाँव लंगेरा।
हाँ रंजीत, और
ये बढ़िया बनाया हुआ है ये तो, लकड़ी का पूरा शीशा लगाया ना भाई ने, पूरा शीशा लगवाया है। लंगेरा, इससे आगे कोई गांव नहीं है हिमाचल का ना, हिमाचल का इस मतलब ये इसके बाद आपका J&K की बॉर्डर सारा शुरू हो जाता है। ये लास्ट गांव है लंगेरा गांव। और ये यहाँ पे हम सोचा आप आए हैं तो पहले तो हम मैगी खा लेते हैं, क्योंकि इससे आगे पता नहीं Padri Jot कितना दूर है। मेरी शायद 20 किलोमीटर रह गया होगा ना, 20 किलोमीटर का सफर है। लेकिन थोड़े बहुत पेट पूजा हो जाए उसके बाद काम दूजा। भाई इस गांव का नाम क्या है?
लंगेरा।
लंगेरा। ये इस मतलब हिमाचल प्रदेश डिस्ट्रिक्ट चंबा का ये लास्ट गांव है।
लास्ट गाँव है।
इससे आगे फिर आगे J&K की बॉर्डर शुरू हो जाता सारा। और इससे आगे जो घूमने वाली जगह वो कौन सी है?
Padri Jot.
Padri Jot. Padri Jot वो काफी बढ़िया व्यू है। वो सर्दियों में बंद रहता है सारा ये।
सर्दियों में बंद रहता है।
यहाँ बर्फ कितनी ज्यादा पड़ती है?
बर्फ 5-6 फुट पड़ जाती है।
नहीं यार, बड़ी बड़ी बर्फ है, 5 फुट, 5 फुट बर्फ है यहाँ। गाड़ियों की सब कुछ बंद है।
गाड़ियों की आवाजाही बंद हो जाती है 5 महीने।
तो यहाँ खाना पीना रहते कैसे फिर?
स्टॉक हो जाता है।
अच्छा, पहले से स्टॉक रखा होता है इन्होंने। वाह यार, ये चीज़ बड़ी बढ़िया है कि स्टॉक रखें तभी यहाँ पे आप व्यू वगैरह देखें। और यहाँ पे होम स्टे वगैरह यहाँ पे अगर इमरजेंसी, अच्छा होम स्टे है यहाँ पे ना, यार तो ठीक है।
हाँ जी, होम स्टे।
मतलब कितना रुपये नाइट लेते हैं?
1000 रुपये।
1000 रुपये नाइट है, बढ़िया यार। और यहाँ पे फैसिलिटी वगैरह चलो बढ़िया यार।
फैसिलिटी और
ये तो भाई से, भाई का नाम क्या है?
रंजीत।
रंजीत है भाई का नाम। वहाँ पे तो वो लोग फिर वापिस आते हैं शाम को।
दुकानें पे लगी हुई है। हाँ, वो उधर के हैं, जेंटका के हैं।
अच्छा, J&K के हैं, यहाँ के नहीं है।
हाँ, यहाँ के नहीं है।
काफ़ी दिनों बाद मैगी खाई तो काफ़ी अच्छा लगा। फिर मैगी खाने के बाद हम निकल पड़े ताकि अंधेरा होने से पहले हम Padri Jot पहुंच सकें। लेकिन शायद हमारी किस्मत पे लिखा ही नहीं था, क्योंकि हमें यहाँ पुलिस द्वारा बताया गया कि आगे आज के दिन कुछ रोड बंद है।
अपने आगे चक्कर मारने।
तो पुलिस वालों से बात की तो उन्होंने कहा कि आगे रास्ता बंद है आज, तो आज शायद ये जाने नहीं दे रहे हैं। तो अपना Padri Jot का सफ़र में भी शायद यहीं भी ख़त्म हो जाएगा। आप देख सकते हैं बैरिकेड लग चुका है, इससे आगे हम नहीं जा पाएंगे यार, मुश्किल होगी। पुलिस वाले भाई ना अब बोल रहे हैं काफ़ी टाइम से भाई नहीं जाना इससे आगे। अब दोबारा हमने रिक्वेस्ट भी की इनसे कि Padri Jot घूमना है, एक घूमना है, पर बोला अभी आज रोड बंद है, कुछ प्रॉब्लम की वजह से नहीं जा पा रहे यार। तो वहीं से वापस जाना, निराश होकर वापस जाना पड़ रहा है आज। दिल उदास हो गया क्योंकि सोचा था Padri Jot जाने का, तो लेकिन कुछ पुलिस वालों ने बताया कि आगे रोड बंद है, जिस वजह से हम नहीं जा पा रहे, वापस जा रहे हैं। तो यहीं पे अब वीडियो वहीं पे समाप्त करते हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना और चैनल को subscribe. Get in gear with mechanical engineer, आपका अपना भाईचारा।